एक कदम नैतिकता की ओर, स्वास्थ्य का वरदान। बहुत पुरानी बात है, एक दयालु राजा शासन करता था। वह सदैव अपनी प्रजा का भरपूर ध्यान रखता था। प्रजा भी उसे बहुत चाहती थी। एक रात की बात है, एक परी उसके सपने में आई। हे राजन, मैं तुम्हें वरदान देती हूँ कि तुम्हारे राज्य की नदी का जल किसी भी बीमार को ठीक कर देगा, लेकिन ध्यान रखना, यदि नदी को गंदा किया गया तो यह वरदान छू मंतर हो जाएगा। राजा प्रतिदिन वातावरण की शुद्धि के लिए नदी किनारे यज्ञ करता और नदी के जल की शुद्धि का व्रत लेता। राज्य में सभी लोग स्वस्थ थे। वे सभी ध्यान रखते कि नदी किसी प्रकार से गंदी ना हो। धीरे धीरे लोग नदी में अपने गंदे कपड़े धोने लगे, अपने पशुओं को उसमें नहलाने लगे और स्वयं भी नहाने लगे। अपने घरों का कूड़ा करकट भी नदी में बहाने लगे। एक दिन राजा बीमार पड़ गया। उसने अपने सेवकों को आदेश दिया।
जाओ, नदी का थोड़ा सा जल ले आओ।
राजा ने भरपेट नदी का जल पिया, लेकिन उसकी बीमारी में कुछ भी सुधार नहीं हुआ। उसने परी को याद किया। परी दौड़ी चली आई।
परी रानी, नदी का जल अब बीमारी ठीक नहीं कर रहा है। देखो, मैं स्वयं बीमार हूँ और ठीक नहीं हो पा रहा हूँ। हमारी सहायता करो।
हे राजन, नदी अब गंदी हो चुकी है, इसलिए मेरा वरदान अब बेअसर हो गया है।
इसके लिए हमें माफ़ कर दो। मैं हर हालत में नदी को फिर से साफ़ कराऊँगा।
इसके बाद राजा ने लोगों से नदी को साफ करने के लिए कहा। सभी लोग नदी की गंदगी दूर करने में जुट गए। देखते ही देखते नदी साफ हो गई। परी फिर एक दिन राजा के सपने में आई। राजन, तुम एक अच्छे राजा हो, इसलिए मैं तुम्हें माफ कर रही हूं। अब हमेशा अपने राज्य के वातावरण को साफ सुथरा रखना। राजा ने जीवन भर अपने राज्य को स्वच्छ रखने का वचन निभाया। इससे उसकी प्रजा स्वस्थ रही।